Good morning students, class ninth के मैथ्स के लेक्चर में हम लोग सेकेंड चैप्टर पॉलिनोमियल्स के एमसीक्यू क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। प्रीवियस लेक्चर में हम लोग एक्सरसाइज 2.5 कंप्लीट कर चुके थे। आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, which of the following expression is a polynomial in one variable. अब यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसमें बताना है कौन सा हमारा एक्सप्रेशन जो है ये पॉलिनोमियल वन वेरिएबल में है। इसका फर्स्ट ऑप्शन है x plus two by x plus three. अब यहाँ पे x का है डिनोमिनेटर में है, जब इसको हम नोमिनेटर में भेजेंगे तो x का पावर माइनस वन हो जाएगा, तो माइनस वन क्या है, ये होल नंबर नहीं है, इसलिए ये हमारा ये एक्सप्रेशन जो है ना पॉलिनोमियल नहीं होगा। बी ऑप्शन में है three root x plus two by root x plus five. अब यहाँ पे x क्या है, रूट में आ गया, डिनोमिनेटर में भी है। यहाँ पे अगर रूट को हटाएंगे तो x का पावर हो जाएगा वन बाई टू, और वन बाई टू भी एक होल नंबर नहीं है, इसलिए ये एक्सप्रेशन हमारा पॉलिनोमियल नहीं होगा। हमारा सी ऑप्शन है x का पावर टेन प्लस वाई का पावर फाइव प्लस एट। ये पॉलिनोमियल तो है लेकिन ये टू वेरिएबल में है, x और वाई। हमको यहाँ पे लिखना है वन वेरिएबल में, ठीक है, तो इसका डी ऑप्शन ही होगा। ये डी ऑप्शन है root two x square minus root three x plus six, यही हमारा एक ये एक्सप्रेशन वन वेरिएबल में पॉलिनोमियल हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे वेरिएबल क्या हो जाएगा, एक्स हो जाएगा, और root two root three six जो यहाँ पे ए बी सी का वैल्यू है ये रियल नंबर होता है। रियल नंबर में इरेशनल नंबर रेशनल नंबर कोई भी हो सकता है। क्वेश्चन नंबर टू है which of the following is a polynomial. अब यहाँ भी चार ऑप्शन दिया है, इसमें बताना है कौन सा पॉलिनोमियल होगा। ऑप्शन ए में है cube root y plus four और ऑप्शन बी में है square root y minus three. अब यहाँ पे वेरिएबल स्क्वायर रूट में हो या क्यूब रूट में हो, ये पॉलिनोमियल हमारा नहीं होता है, ठीक है, तो ए और बी पॉलिनोमियल नहीं होगा। ऑप्शन सी में वाई है और डी में है one by root y plus root seven. फिर यहाँ पे वाई वेरिएबल क्या हो गया, स्क्वायर रूट में आ गया, तो ये भी हमारा पॉलिनोमियल नहीं होगा। तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। वाई जो है ये एक पॉलिनोमियल है और ये लीनियर पॉलिनोमियल हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री है which of the following is a cubic polynomial. अब यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसमें बताया है कौन सा क्यूबिक पॉलिनोमियल है। तो हम लोग जब इस चैप्टर को स्टार्ट किए थे तो वहाँ पे इंट्रोडक्शन में ही हम लोग पढ़े हुए थे टाइप्स ऑफ पॉलिनोमियल में linear polynomial, quadratic polynomial, cubic polynomial, biquadratic polynomial, ठीक है। तो यहाँ क्या है, x plus four option A है, तो ये कौन सा पॉलिनोमियल होगा। यहाँ पे डिग्री इसका क्या है, वन है, तो ये लीनियर हो गया। यहाँ पे डिग्री टू है तो ये क्वाड्रेटिक हो गया। यहाँ पे डिग्री कितना है, थ्री है, तो ये क्यूबिक हो जाएगा। डिग्री फोर है तो बाई क्वाड्रेटिक हो जाएगा। क्वेश्चन में क्या पूछा है, क्यूबिक पॉलिनोमियल, तो हमारा इसका ऑप्शन सी आंसर हो जाएगा, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर फोर है which of the following is a binomial. ठीक है, अब बाइनोमियल, मोनोमियल, ट्राइनोमियल ये भी हम लोग फर्स्ट लेक्चर में ही पढ़े थे पोलिनोमियल के। अब यहाँ पे क्या है, ये एक टर्म है मोनोमियल हो जाएगा, तीन टर्म है ट्राइनोमियल, इसमें कितना टर्म है, दो टर्म, तो ये हमारा बाइनोमियल हो जाएगा। या फिर लास्ट में कितना टर्म है, इसमें तीन टर्म है, तो ये हमारा बाइनोमियल नहीं होगा। क्वेश्चन नंबर फाइव है root three is a polynomial of degree. अब रूट थ्री क्या है, ये कांस्टेंट पोलिनोमियल है, तो कांस्टेंट पोलिनोमियल का डिग्री क्या होता है, तो कांस्टेंट पोलिनोमियल का डिग्री जीरो होता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्स में है degree of the zero polynomial is. ठीक है, तो जीरो पोलिनोमियल का जो डिग्री है ना ये डिफाइंड नहीं है, ऑप्शन सी not defined. और क्वेश्चन नंबर सेवन में है zero of the zero polynomial is, तो ये भी हमारा डिफाइंड नहीं है। ठीक है, जीरो पोलिनोमियल का डिग्री पूछे या जीरो पोलिनोमियल का जीरो पूछे, दोनों क्या है डिफाइंड नहीं है, इस दोनों को हम लोग फाइंड नहीं कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर एट में if A plus B plus C is equal to zero then A cube plus B cube plus C cube is. अब हम लोग पिछले लेक्चर में ही इसको प्रूफ किए थे कि जब A plus B plus C zero होता है तो A cube plus B cube plus C cube ये थ्री ए बी सी के इक्वल हो जाता है, option D. Question number nine है if P x equal x plus four then P x plus P minus x is equal to what. ठीक है, अब पी एक्स का वैल्यू एक्स प्लस फोर दिया हुआ है तो यहाँ पे पी एक्स क्या हो जाएगा हमारा एक्स प्लस फोर हो जाएगा। अब यहाँ पे पी माइनस एक्स हमको निकालना होगा। अब जहाँ पे एक्स है वहाँ पे हम लोग माइनस एक्स पुट कर देंगे। ठीक है, तो इसका वैल्यू कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस एक्स प्लस फोर। अब पी माइनस एक्स का वैल्यू जो आया यहाँ पे पुट कर देंगे माइनस एक्स प्लस फोर। अब इसमें क्या होगा, ये plus x minus x cancel हो जाएगा और फोर प्लस फोर कितना हो गया, ये एट हो जाएगा, option D. Question number ten में if P x equal five x minus four x square plus three plus three then P minus one equal what. अब ये पोलिनोमियल हमारा एक्स में है, इसमें पी माइनस वन का वैल्यू बताना है। तो इस पोलिनोमियल में जहाँ पे एक्स है वहाँ पे हम लोग माइनस वन पुट कर देंगे। ठीक है, अब पी माइनस वन अगर निकालना हो तो क्या हो जाएगा, five into minus one minus five, ये minus four into minus one का स्क्वायर, तो माइनस वन का स्क्वायर प्लस वन, अब प्लस वन को हम लोग माइनस फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये माइनस फोर हो जाएगा प्लस थ्री, तो ये माइनस फाइव ये माइनस फोर प्लस थ्री कितना हो जाएगा, माइनस नाइन प्लस थ्री, तो कितना वैल्यू आएगा इसका, ये आ जाएगा minus six. Question number eleven में है इफ एक्स के power fifty one plus fifty one is divide by x plus one then the remainder is. अब यहाँ पे हम लोग अप्लाई करेंगे रिमाइंडर थ्योरम को। ठीक है, अब इस पोलिनोमियल को डिवाइड करना है एक्स प्लस वन से। अब एक्स प्लस वन को जब जीरो करेंगे तो यहाँ से एक्स का वैल्यू कितना आ जाएगा हमारा, माइनस वन आ जाएगा। ठीक है, अब इस वैल्यू को हम लोग पुट करेंगे यहाँ पे। अब एक्स का वैल्यू माइनस वन रखेंगे तो माइनस वन का पावर यहाँ पे कितना आ जाएगा, फिफ्टी वन। फिफ्टी वन क्या है, एक और नंबर है, तो ये इसका वैल्यू हो जाएगा माइनस वन, तो ये माइनस वन हो गया, अब प्लस फिफ्टी वन हो गया, तो कितना वैल्यू है इसका आएगा, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा इसका फिफ्टी, ऑप्शन डी।
क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में है zero of the polynomial p x equal to x plus five. अब इस पोलिनोमियल पी एक्स का जीरो निकालना है, ठीक है। तो किसी भी पोलिनोमियल का जीरो निकालना होता है तो उस पोलिनोमियल को हम लोग जीरो के इक्वल कर देते हैं। तो यहाँ पे टू एक्स प्लस फाइव को जीरो करेंगे तो यहाँ से एक्स का वैल्यू कितना आ जाएगा, ये जाएगा हमारा माइनस फाइव बाई टू, ये हो जाएगा हमारा option B. Question number thirteen है the zeros of the polynomial p x equal x square minus three x are. अब इस पोलिनोमियल का जीरो निकालना है, इसको भी हम लोग जीरो के इक्वल कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, जब इसको जीरो के इक्वल करेंगे तो इसमें से एक्स कॉमन आ जाएगा हमारा, तो ये हो जाएगा x minus three equal zero. तो एक स्टेप में मेरा एक्स जीरो हो जाएगा और अगले स्टेप में एक्स माइनस थ्री जीरो हो जाएगा, तो जीरो और थ्री इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ये इसका जीरो हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में है if p x equal x square minus two root two x plus one then p two root two is. अब इसका वैल्यू बताना है क्या होगा। अब इस पोलिनोमियल में जहाँ पे एक्स है वहाँ पे हम लोग रखेंगे टू रूट टू, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग निकालेंगे पी टू रूट टू, तो ये एक्स स्क्वायर है तो ये टू रूट टू का स्क्वायर हो जाएगा। अब minus two root two into x, तो यहाँ पे क्या होगा, minus two root two into two root two हो जाएगा, तो ये भी हमारा माइनस टू रूट टू का स्क्वायर हो जाएगा प्लस वन। अब यहाँ पे टू रूट टू प्लस है, इसका स्क्वायर है, और यहाँ पे माइनस टू रूट टू दो बार आ गया, मीन्स यहाँ पे माइनस टू रूट टू का स्क्वायर है, तो ये दोनों टर्म कैंसिल हो जाएगा हमारा। तो फिर आंसर क्या बच जाएगा यहाँ पे, सिंगल वन बच जाएगा यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है if a by b plus b by a is equal to one then a cube minus b cube equal what, ठीक है। अब यहाँ पे a by b plus b by a one दिया हुआ है, तो यहाँ पे इसका एलसीएम लेंगे हम लोग तो ए बी एलसीएम आ जाएगा। अब यहाँ बी से बी कैंसिल होके ए में ए मल्टीप्लाई होके ए स्क्वायर हो जाएगा। सिमिलरली यहाँ पे क्या हो जाएगा, b square is equal to minus one दिया हुआ है। अब इसको जब क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो a square plus b square is equal to हो जाएगा माइनस ए बी। अब इस ए बी को लेफ्ट में लाएंगे तो ये a square plus a b plus b square is equal to क्या हो जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा जीरो। अब हमको a cube minus b cube का वैल्यू निकालना है, तो a cube minus b cube हम लोग पढ़े हुए थे पिछले लेक्चर में, ये होता है हमारा a minus b into a square plus a b plus b square, ठीक है। अब यहाँ पे ये ए माइनस बी हो जाएगा और a square plus a b plus b square का वैल्यू जीरो आ गया। अब ए माइनस बी को जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, जीरो। तो इसका ऑप्शन हमारा डी हो जाएगा, इसका वैल्यू जीरो हो गया। तो इस तरह से ये चैप्टर हमारा समाप्त हुआ। आज के लिए इतना ही। Thank you, have a nice day.